इस वक्त अमेरिका का एक और एक्राफ केरियर इसराइल की सपोर्ट के लिए जबाना उच चुका है पहले जेराल्ड पोस और आप आइजन हावर अमेरिका का आक्शन बता रहा है कि वो इरान और हजबुल्ला को हर हाल में दोकने वाला है अमेरिका ने अपना दूसरा एक्राफ केरियर तब भेजा है जब इरान ने दोटूक शब्दों में काए कि इसराइल ने गाजा पत्ती में हमले नहीं रोके तो वो भी युद्ध में उतरने के लिए तैयार है इसराइल का इरादा बिलकुल क्लियर है हमास के हर आतंकी का नाश इरान का इरादा बिलकुल क्लियर है हमास के खात्मे को बचाने के लिए युद्ध में कूदना है अमेरिका का इरादा बिलकुल क्लियर है इस्रेल को हिजबुल्ला से, हमास से और सबसे बड़े दुश्मन इरान से बचाना है मामला फस गया है इस्रेल, फिलिस्तीन, युद्ध का फंडा अब इरान और अमेरिका के गले में भी फसता जा रहा है अमेरिका ने अपना एक और एरक्राफ्ट करियर भूमद धिसागर में उतार दिया है आइसन हावर अमेरिका का दूसरा एरक्राफ्ट करियर है जो भूमद धिसागर पहुंचने बाला है इस सेयरक्राफ्ट करियर की डीटेल जानकर आप चौंक जाएंगे कि ये किस कदर का शक्तिशाली है लेकिन इस सेयरक्राफ्ट करियर की डीटेल में जाने से पहले जो बाइडन के भेजे इस युद्दपोत के भूमध धिसागर में उतरने की टाइमिंग समझ लीची ये समझना बहुत जरूरी है क्योंकि रण भेरी बच गई है एरान और अमेरिका किसी भी वक्त एक दूसरे के खिलाफ मैदान में उतर सकते हैं USS Dritt D. Eisenhower, CVN 69 अमेरिका ने इसरेल के सपोर्ट के लिए तब भेजा है जब एरान ने इसरेल को खुली धमकी दी है युद में कोदने की धमकी एरान ने कहा है के इसरेल गाजा पट्टी पर ततकाल हमले बंद करे वरना वो हमास के सपोर्ट में मैदान में उतरेगा बर असास दर कम अज़ वागईयत मुगावमत बे जनायतकारान जन्गी वहामियान आन्हा दर मन्तक खुश्दार मीदाम के ता दीर नशदे जनायात जन्गी रज़ीम कुदक कुदकुच जहली दर इसराईल अलیह शहरवंदान व गेर नज़ामियान दर गज़ फुरन मतवगफ शबद शायद साओत दीगर खेली तीर बाशनाया लबनन में हिजबुल्ला को इरान का समर्थन हासिल है और यही हिजबुल्ला जब गाजा पट्टी से हमास ने इसरेल पर हमला किया तो दूसरी ओर से इसने भी इसरेल के खिलाफ रॉकेट डागने शुरू करती है हिजबुल्ला ने दावा किया है कि उसके लड़ाकों ने विवादित ख्षेत्र में पाँच इसरेली आउटपूस्ट पर हमले किया है तो इस सुवक्त इसरेल चारू तरफ से घिरा हुआ दिख रहा है अमेरिका का मदद के लिए पहुचना भी तैमाना जा रहा था आपको आगे दिखाएंगे कि इसरेल के सपोर्ट में अमेरिका ने सिर्फ समंदर में युदपूत नहीं उता रहे है बलकि आसमान में भी पहरा कैसे सब्च कर दिया है लेकिन उससे तहले एरान के विदाईश मंदरी का एक और वक्त तब बिसुन लीचे क्योंकि एरान क्या करने जा रहा है हम दर्याफदम के बातवच्जब सेनारियो हाई दर मगाबल हिजब ला हर गूने एकदामी एक जल्जली बुज़र्ग अलिए है सहियोन साफ़ाद बुट इरान के इसी बोली वानी का रियाक्शन भूमध्य सागर में देख रहा है जो परमाणू हत्यार अत्याधुनिक फाइटर जेट और रेडार सिस्टम से लेस है अमेरिका की इसके जरिये हिजबुल्ला या इरान को चेताने की कोशिश है अमेरिका इस्रेल की यारी की कहानी भी बहुत दिल्चस्प है लेकिन उसकी डीटेल आगे क्योंकि दुनिया भर के एक्सपर्ट को इस वक्त चिंता सता रही है कि रूस योकरेन युद में एक देश ही परमाणू शक्ति संपन्न है फिलिस्तीन इस्रेल युद में तो कई परमाणू शक्ति संपन्न देश एक साथ टकरा सकते हैं उसके बाद क्या होगा मन्थन जारी है युएन खुला है यूरोपियन यूनियन विचार कर रहा है इरान अमेरिका का आमना सामना टालने की तैयारी शुरू हो चुकी है लेकिन इस बीच इरान से लेकर लेबनन तक खौल रहा है इस समय यूदपोत जरारी फोड पहले से ही पूर्वी भूमत सागर की निग्रानी कर रहा है और अब एक और महा सक्ति साली यूदपोत इसरायल की सपोर्ट के लिए अमेरिका की तरप से आ रहा है अमेरिका को भी ये असपस्ट हो चुका है कि अगर इस्राइल के पच्छ में खड़े नहीं हुए तो इरान हमास और हिजबुल्ला के बल पे इस्राइल को कमजोर कर सकता है अमेरिका खुल कर फ्रंट पर खेल रहा है और इरान की राश्योपती इब्राहिम रईसी भी पीछे नहीं है कहा जा रहा है कि अमेरिका इस्राइल और सौधी अरब के बीच दोस्ताना संबंध स्थापित कर इरान को अलग थलग करना चाहता था इरान इस वक्त जिस हमास के समर्थन में उतरा है उसकी आवाज बंद करना चाहता था लेकिन इस बीच इरान ने खेल खत्म कर दिया हमास ने इसरेल को घर में घुस कर मारा और अब इसरेल हमास को उसके घर में घुस कर मार रहा है अमेरिका इस काम में इस्रेयल के साथ खड़ा है अमेरिका के रक्षा मंत्राले का कहना है कि हिजबुल्ला या इरान को हमास से हाथ मिलाने से रोकने के लिए अमेरिका ने दूसरा युद्धपोत भीजने का फैसला किया है दूसरा पर्मानु संचालित युद्ध पोत भेज कर अमेरिका ने हमास आतंकवादी समू के समर्थकों को एक मजबूत संदेश भीजा है और यह सुनिश्चित किया है कि यह संगर्ष गाजा से पश्ची मेश्या के अन्य हिस्सों थक ना फैल अमेरिका युद्ध रोकने की कोशिश कर रहा है या युद्ध भढ़काने की सूरत में इस्रैल के समर्थन के बहाने इरान को हमेशा के लिए खामोश करना चाहता है यह तो एक दम सीधी सी बात है जो दो एरक्राफ्ट केरियर अमेरिका ने इसराइल भेजे हैं भूम अद्धिसागर में उनकी तैनाती युद्ध वाली कहानी ही बया करती है अब हम आपको बताते हैं जिन में से एक आईजनावर एरक्राफ्ट केरियर परमाडू उर्जा से ये लेस है मतलब युएसस आईजनावर परमाडू उर्जा से लेस है 3D रडार से लेस इसकी जंगी जहाज में टागेट को इंटरसेट करके नश्ट करने की शमता रखता है इसकी उचाई है 244 फीट यानी 74 मीटर इसकी रफतार 56 किलो मीटर प्रती घंटा है आईजनावर पर एडवांस फाइटर तैनाथ हैं इस पर 56 फाइटर जेट और हेलिकॉप्टर तैनाथ किये जा सकते हैं ये इसकी शमता है इसी के साथ में ये वही वार्शिप है जिसने खारी युद में एहम भूमिका निभाई थी आईजनावर में 1977 से अमेरिका नौसेना में हैं तो आप समझ गए होंगे कि कितना महत्पून है ये एक्राफ्ट केरियर जो अमेरिका की ओर से भेजा गया है अमेरिका की पास दुनिया का सबसे शक्तिशाली नौसेनिक बेड़ा है अमेरिका इसकी ताकत का एसास पूरी दुनिया को कराता रहा है इसरेल के साथ अमेरिका के खड़ा नहीं होने की दशा में इसरेल का स्तित्त बच पाएगा कहना मुश्किल है क्योंकि इसरेल पर इरान जैसे देशों की गिद्ध द्रिष्टी जमी रहती है इरान जैसे देश अब तक कुबूल नहीं कर पाए हैं कि अर्भों के बीच एक यहूदी देश बसा है यही कारण है कि हमास और हिजबुल्ला जैसे संगठनों को खाज पानी देकर इरान उन्हें पालता रहा है और यही वज़ा है कि अब अमेरिका अपनी हैसियत दिखा रहा है एक्राफ्ट केरियर आई जुनावर के पहले अमेरिका ने जराल फोर्ड को भूम अद्दे सागर में उता रहा है इसके बारे में हम आपको बताते हैं परमाडू हूर्जा से चलने वाला जराल फोर्ड 76 मीटर उंचा है इस तरह इसकी उंचाई दिल्ली के कुतम मिनार की 73 मीटर से उंचाई से भी ज्यादा है अब आप अंदाज लगा यह कितना उंचा यह रहा है इसकी शमता एक लाख टन से भी ज्यादा बताई जाती है इस पर एक साथ 70 फाइटर जेट ले जाने में यह सक्षम है इसकी रफ्तार है 56 किलोमीटर प्रती घंटा इसे चलाने के लिए 4500 नौसेनिक तैनात कर दिये गए है एर्क्राप्ट करियर आइजन हावर और जेराल पोर्ट दोनों वार्शिप परमानुक शक्ती से संचाली थे और शत्र में किसी भी प्रमुक शक्ती से मुकाबला करने के लिए भूमी पर हमला करने वाले मिसाईलों और F-18 लड़ाकों विमानों में सैन ये शक्ती रखते हैं अमेरिका के रक्षामंत्री लॉयट आस्टिन ने कहा है कि स्ट्राइक ग्रुप को आदेश दिया है कि वो भुमद्य सागर में उत्तर में अपनी पोजिशन ले ताके इस युद्ध को वढ़ने से रोका जा सके। इस्रेल युद्ध नहीं फैलने से रोकने की बातों के बीच समन्धर और आकाश दोनों में सुपरेक्टिटिव हैं इस्राइल घाजा को मिट्टी में मिला रहा है और अमेरिका समंदर और आस्मान से उसके निक्रानी कर रहा है समंदर में इस्राइल को अमेरिका का सपोर्ट देखा अब आस्मान में देखिए US Air Force Central ने मध्यपूर क्षित्र में F-15E लडाको जेट और A-10 Ground Attack जेट की तैनाथी की घोशना की है US Central Command के एक सोचल मीडिया पोस्ट में कहा गया है कि A-10 इस क्षित्र में पहले से मौजूद विमान के एक आन्मे एस्कॉर्डन में शामिल होगा अमेरिकी वायुसेना ने एक शेक्र में F-15, F-16 और A-10 लडाको जेट विमानों के इस्कॉर्डन के तैनाथी की भूशना की थी अमेरिकी बलके इस्थिती में वृद्धी इसरैल की सुरक्षा के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका की द्रिण प्रतिबधता और इस युद्ध को बढ़ाने की कोशिश करने वाले किसी भी राज्य या गैर राज्य को रोकने के हमारे संकल्प का संकेत है इसरैल कहां जाकर रोकेगा और अमेरिका इरान या हिजबुल्ला को कब तक रोक पाने में कामयाब होगा इस पर फिलहाल मन्था नहीं किया जा सकता है क्योंकि कम से कम अभी तो कोई पक्ष रोकने वाला नहीं दिख रहा है इरान और अमेरिका के हित इस्राइल और फिलिस्तीन के मुद्दे पर आकर अटक गया है अमेरिका के प्रतिबन से बुखलाया इरान चाहता है कि वो अमेरिका को अपनी ताकत का एहसास करा है जिसके पास परमानू बंभी है और बेहतरीन डोन भी इरान को ये भी लगता है कि अगर वो इस युद में कुदता है तो अरब देशों के अलावा चीन और रूस भी उसका साथ देंगे ये सही है कि इरान अमेरिका से टक्राया तो जंग होगे वो रूस योक्रेन महा युद से भी बड़ा विनाशन और मौतों आली होगी लेकिन इसके बीच का सच है कि दोनों युद भड़का रहे हैं इरान, हमास या हिजबुला का साथ नहीं छोड़ सकता तो अमेरिका भी इसरायल को धोखा नहीं दे सकता अभी उसके दो युद पोथी समंदर में उतरे हैं जरूरत पड़ी तो अमेरिका भूमन धिसागर को अपनी नौस्यानिक शक्ती से मत देगा लेकिन समस्या ये है कि इरान अपना पर्माणो बम लेकर सिर्फ इतराता रहेगा या इसरायल के अंत के लिए इरान के राश्वपते इबराहिम रैसी भी कोई बड़ा वैसला है